रेज 3 के डिसपॉइंट्मेंट के बाद भी सल्मान और रेमो डिसूजा फिर एक बार कोलाबरेट करेंगे सल्मान खान की लेटेस फिल्म रेज 3 बॉक्स ओफिस पर 175 करोड रुपे कमा गई लेकिन फैंस को बिलकुल पसंद नहीं आई फिल्म का बुरा डिरेक्शन, बुरा प्लोट, बेकार, परफॉर्मेंसेज लोगों ने इसे बहुत ट्रूल किया या तक कि सल्मान की अगली फिल्म दबंग 3 के लिए लोगों ने ट्विटर पे मना कर दिया फिर भी सल्मान खान कोलाबरेट करने जा रहे हैं रेमो के साथ रेमो ने कहा है कि सल्मान सर और मुझे में कोई डिफरेंस इस नहीं है वो मेरी फिल्म डांसिंग डैड के लिए मेरे साथ कोलाबरेट करने जा रहे है सल्मान सर अभी बिजी है फिल्म भारत की शूटिंग में और मैं बिजी हूँ अपनी 4D डांस फिल्म में जिसमें वरुन दवन और काट्रीना कैफ होंगे जब वो भारत के बाद दबंग्त्री की शूटिंग पूरी कर लेंगे उसके बाद वो मेरी डांस फिल्म पर काम करना शुरू करेंगे कमाल की बात यह होगी कि रेमो डिसूजा सल्मान को किस तरह नचाते हैं यह देखना काफी इंट्रस्टिंग होगा डांसिंग डाड फिल्म में है अभी भारत की शूटिंग में बिजी हैं सल्मान खान जिसमें उनके साथ इंपोर्टन ट्रोल्स करती नजर आएंगी प्रियंका चोपरा दिशा पाटनी और इसे प्रेड्यूस कर रहे हैं उनके ब्रदर इन लौ अतुल अगनी होतरी